गुड मॉर्निंग दोस्तों। Article 243 Z Q part nine B the cooperative societies. इस आर्टिकल में क्या बताया गया फटाफट देख लेते हैं। ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज। अब हम कोऑपरेटिव सोसाइटी पढ़ रहे हैं तो मेंबर्स और ऑफिसर इसी के होंगे, ठीक है। तो ये जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के जो भी ऑफिसर्स मेंबर्स होते हैं ये कुछ गलतियाँ करते हैं, तो गलतियाँ क्या हैं इनकी, ठीक है, किस तरह की गलतियाँ हैं और गलतियाँ करने से क्या होता है, तो किस तरह का ऑफेंस, किस तरह की पेनल्टी लगती है, उसके बारे में इसमें बताया गया है। तो सबसे पहले देखते हैं क्लोज वन में, the legislature of state may by law make provisions for the offences relating to the cooperative societies and penalties for such offences. Simple सी बात इस क्लोज की ये है, पहली बात तो कौन बताएगा कि ये ऑफेंसेस हैं और इन ऑफेंसेस के लिए ये पेनल्टीज हैं, तो स्टेट लेजिस्लेचर लॉ बना के बताएगी कि भैया आपके ये ऑफेंसेस हैं, ए बी सी डी जो भी ऑफेंसेस हो सकते हैं, और इनके लिए ये पेनल्टी है आपके ऊपर, ठीक है। भाई लिस्ट ऑफ ऑफेंसेस होते हैं जो स्टेट लेजिस्लेचर प्रोवाइड करती है लॉ बना के, और लिस्ट ऑफ पेनल्टीज होती है उन सेम ऑफेंसेस के लिए अलग-अलग जो भी है, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे बताई गई है। उसके बाद सेकंड क्लोज क्या है, a law made by the legislature of a state under clause 1 shall include the commission of the following acts or omission and offences namely. देखो भाई इसमें जो भी लॉ बनाया है तो इसका ऑफेंसेस मतलब क्या है भाई, किस तरह की, जैसे कमीशन है, कमीशन मतलब गलत काम करना, ओमिशन मतलब कोई भी राइट काम नहीं करना, ठीक है। अब ऐसे इसमें बताया गया है। आगे हम एक एक जो इसके पार्ट हैं सेकंड क्लोज के उसके ऊपर बात करते हैं, उसके ऊपर हम बात करते हैं। तो एक क्लोज, सेकंड क्लोज का ये पार्ट क्या कहता है, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी और एन ऑफिसर और members thereof wilfully makes a false return and furnishes false information or any person willfully not furnishes any information required from him by a person authorized in this behalf under the provisions of the state act. देखो इसमें ये है, हमने ऊपर एक तो कमीशन और मिशन का मतलब जान लिया, तो यहाँ पे ये बताया गया कि भाई कोई भी फॉल्स रिटर्न देना, गलत इन्फॉर्मेशन जानबूझ के देना, ये कमीशन के ऑफ-, इन ऑफेंसेस हैं, ठीक है। और दूसरा कोई भी सही इन्फॉर्मेशन देना चाहिए बट नहीं दे रहे हैं जानबूझ के, भाई जानबूझ के वो गलत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, तो ये ओमिशन के ओमिशन ऑफ ऑफेंसेस होते हैं, ठीक है। तो इसमें ये बताया गया। अब आगे सेकंड बी पार्ट देखते हैं। एनी पर्सन विलफुली, विलफुली मतलब होता है जानबूझ के, ठीक है, और without any रीजनेबल एक्सक्यूज और डिसओबेज एनी समन्स, इस वर्ड में आप देख लेना, मे बी मैंने गलत लिख दिया है, बाकी रिक्वेशंस और तो क्या हो सकता है इसका, और lawful returns order issued under the provisions of the state act. इसमें ये है कि भाई जानबूझ के बिना कोई रीज़न के ऑफिशियल्स ने बुलाया या कुछ मांगा, ठीक है, या कुछ रिटर्न्स ऑर्डर दिया कि ये फॉलो करने के लिए और फॉलो ना करना, ये सब भी ऑफेंसेस में आते हैं। अब ऐसा नहीं है वो भाई बुलाएँ, उनका मांग कुछ ऐसी हो कि उल्टी सीधी, वो चीज़ नहीं है, ठीक है, डिपार्टमेंट से रिलेटेड ये बात है। उसके बाद सी पॉइंट है, any employers who without sufficient cause fails to pay to a cooperative society amount deducted by him from its employee within a period of 14 days from the date on which such deduction is made. इसमें ये है कि भाई जो कोऑपरेटिव मेंबर्स हैं एवरी मंथ उनका कुछ कंट्रीब्यूशन होता है, ठीक है, और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के फंड्स के लिए भाई उनमें कुछ पैसा उन्होंने जमा कर दिया, कुछ कटता है उनका, ठीक है, और जो फंड्स मैनेज करते हैं भाई, जो भी ये फंड्स मैनेज कर रहे हैं, जो पैसा आया गया वो फंड्स मैनेज करते हैं, वो एम्प्लॉय से तो डिडक्ट कर लिया है भाई, जो पैसा वो एम्प्लॉय से तो कट गया है, लेकिन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के अकाउंट में जमा नहीं किया है, तो ये तो गलत हो गया, ये तो गलत है। तो मिनिमम पीरियड और मैक्सिमम पीरियड इसमें मिनिमम तो चलो ठीक है, मैक्सिमम कितना बताया गया है, 14 डेज, ठीक है, deduct from the employee within the period of 14 days. इसमें जमा नहीं किया तो भैया क्या होगा, ये भी ऑफेंस में ही, ऑफेंसेस की डेफिनेशन में ही आता है, ठीक है, भाई गलत काम तो उसने किया ही ना, तो ये बात है। उसके बाद डी पॉइंट क्या है, any officers, any officer और custodian who wilfully fails to hand over custody of books, accounts, documents, records, cash, security and other property belonging to a cooperative society of which he is an officer or custodian to an authorized person and. ये जो आपको इतना बड़ा पैराग्राफ लग रहा है ना, इसकी सिंपल सी बात बताऊं भाई, एक ऑफिसर यहाँ अपॉइंटेड है, ठीक है, वो अपना काम कर रहा है, जो भी भाई बुक्स हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, अकाउंट्स जो भी मेंटेन कर रहा है वहाँ का। अब भैया इसका ट्रांसफ़र हो गया यहाँ पे, ठीक है, कोई तो आएगा ना, तो यहाँ पे जब कोई आएगा, ये बंदा उसको सारा चार्ज नहीं अच्छे से बताता है, नहीं भाई चीज़ें अच्छे से उसको समझाता है, तो ये तो ऑफेंसेस हो गया, ठीक है। तो ये बात बताई गई है। ट्रांसफ़र हुआ है तो जो नया आया है उसको हैंडओवर करके तो जाएगा ना चार्ज, और वो हैंडओवर ना करना ये भी एक ऑफेंस के डेफिनेशन में आता है, ठीक है। तो ये ऑफेंसेस हैं सारे किस तरह के, ये बताया गया है यहाँ पे। बाद एक और ऑफेंसेस की डेफिनेशन बता दी गई क्या है ये, ई पॉइंट।
Whoever before, during and after the election of members of the board or office bearers adopts any corrupt practice. अब इसमें क्या है ये? इसमें ये है भाई <laughs> वोटिंग हो रही है, वोटिंग के टाइम पे किसी को पैसे दे के ख़रीद रहे हैं, ठीक है, कोई करप्ट प्रैक्टिस कर रहे हैं या पैसे दे के किसी को ख़रीदना, वोटर्स को, किसी को तो क्या वोटर्स को भाई अपनी साइड लेना पैसे दे के, तो ये सब भी ऑफेंसेस के डेफिनेशन में आता है। लेकिन ये सब काम होते हैं यार, कहाँ नहीं होते, सेंटर से लेके पंचायत तक काम होते हैं ये सब वोटर्स के लिए। तो यही था इस आर्टिकल में, ये सारे ऑफेंसेस बताए थे। तो यही था हमारा article 243 Z Q. Thank you for watching this video. अगर वीडियो आपको ठीक लगी तो लाइक करना और चैनल पे नए हो तो भाई सब्सक्राइब करना।